So what's up guys, welcome back to RSR finance. तो दोस्तों, जिस एप्लीकेशन के बारे में आपको डिटेल देने वाला हूँ, इसमें आप लोग डायरेक्टली जाके अप्लाई मत कीजिएगा, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कि आपको अप्लाई कब करना है। फ़िलहाल जो है मैं कुछ स्क्रीनशॉट और एप्लीकेशन के बारे में डिटेल देने वाला हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे समझिएगा इसका प्रोसेस, ठीक है। जस्ट मिनट, देखिए यहाँ पर मेरा नाम शो हो रहा है ऊपर फर्स्ट में रंजीत। लोन अमाउंट जो अप्रूव यहाँ पे दिखा रहा है वो दिखा रहा है सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये। अगर मैं ई एम आई डेट की बात करूँ तो यहाँ पर चार हज़ार चौबीस रुपये का जो है पर मंथ ई एम आई जाएगी, पाँच महीने के लिए ये लोन है, मतलब सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का लोन है। बैंक में कितना आएगा ये चीज़ यहाँ पे मेंशन नहीं है अभी, लेकिन टोटल अमाउंट जो पेड करना होगा वो बीस हज़ार रुपये करना होगा, वो भी पाँच महीने के अंदर अंदर। E M I date not available, कोई ई एम आई डेट आपको देखने को नहीं मिलती है। लेकिन इस एप्लीकेशन में एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है गाइस, जब आप यहाँ पे अप्लाई करोगे तो यहाँ पर आपसे वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ चार्ज लेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, लेकिन आपको पे नहीं करना है। मैंने अभी पे किया है, मैं इसको जांच रहा हूँ, चेक कर रहा हूँ कितनी रियलिटी एप्लीकेशन है ये, क्योंकि काफ़ी लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है कि भाई पेमेंट करने के बावजूद भी, उनका लोन अप्रूव होने के बावजूद भी लोन रिजेक्ट कर दिया जाता है। देखिए मैं अभी जब मैं अप्लाई कर रहा था मैंने वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे किए हैं, ठीक है। तो प्लीज़ डोंट माइंड, यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा देख लीजिए, यहाँ पर मेरा जो यहाँ पे वेरिफिकेशन में है ये है एन ए सी, मतलब e money date. E money date मैंने लगा दिया, लेकिन थोड़ी देर से ये ऐसे ही सर्कल में घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है। आई थिंक कोई अपडेट अभी नहीं आया है, बट मैंने ई मनी डेट कर लिया। फाइनली स्टेप पर हूँ मैं। ये ई मनी डेट करते ही या तो ये लोन रिजेक्ट करेंगे मेरा, दोनों में से एक चीज़ है, ये तो पैसा मेरे अकाउंट में डालेंगे। देखिए डायरेक्टली आप लोगों को यहाँ पर अप्लाई नहीं करना है, मैं अभी भी कह रहा हूँ इंस्टा मनी में आपको डायरेक्टली अप्लाई नहीं करना है गाइस, क्योंकि इसका रीज़न ये है, ये प्रोसेसिंग फ़ीस के नाम पर या फिर सर्विस चार्ज के नाम पे one ninety nine rupees charge कर रहे हैं, चाहे वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो या सिविल चेक हो, समथिंग जो भी चीज़ें हैं, ठीक है। मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप पहले जाइए पे करिए, नहीं, पहले लेने दीजिए, देखते हैं कि भाई कितनी सच्चाई है कि अगर हम एक सौ निन्यानवे रुपये पे करेंगे कि किसी को देंगे, अगर हम अब खुद ही पे करेंगे तो हमें प्रॉफिट नहीं आएगा, तो फ़ायदा क्या है उस चीज़ का। अगर मैं एक सौ निन्यानवे रुपये दे रहा हूँ तो किसी सोच के ही दे रहा हूँ ना कि भाई मुझे लोन चाहिए, मुझे ज़रूरत है, तो इसलिए मैं आपको दो सौ रुपये दे रहा हूँ। आप मेरे से दो सौ रुपये भी ले ले रहे हो, मेरा लोन अप्रूव करने के बाद भी रिजेक्ट कर दे रहे हो, तो भैया इससे बड़ा तो बेवकूफ़ मैं भी नहीं हूँ। तो मैं सीधा सीधा रिकमेंड नहीं करूँगा कि अभी जाइए अप्लाई कीजिए। अभी मैंने अप्लाई किया है, ई मनी डेट प्रोसेस में है, जैसे ये कंप्लीट होता है या फिर डायरेक्टली लोन अमाउंट मेरे अकाउंट में आ जाता है या कुछ भी चीज़ ऐसी होती हैं, तब मैं आपको अपडेट करूँगा टेलीग्राम पर कि भैया आप अप्लाई कर लीजिए, ये एप्लीकेशन लोन दे रही है। अदरवाइज मत कीजिएगा, वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ फ्री के नहीं आते, कोई भी मत कीजिएगा। अभी मैंने अप्लाई किया है।